प्रशान धवन बहुत अच्छी न्यूज सामने आई है इंडियन आप्स गूगल के आप स्टोर पर वापस रीस्टोर कर दी गई है भारत सरकार की इंटर्वेंशन के बाद और यहां पे इंडिया ने अपनी पावर दिखाई है अपनी एकॉनमी की पावर दिखाई है मुझे आज के समय एक कोड यादारी है अब्दुलकलाम साब की मेरे आइडल है इनकी बहुत सारी कोड कई वार लाइफ के वेरियस इंस्टेंसिस में मुझे याद आती है इन्होंने आज से कई साल पहले एक बात कही थी अन्लेस इंडिया स्टैंड अप टू दे वर्ल्ड जब तक इंडिया दुनिया के सामने अपने हग के लिए खडानी होगा न तर तक कोई हमारी इज़त नहीं करेगा ये जिंदगी का कड़वा सच है अपने आप आपको कोई इज़त देने के लिए आपका हग देने के अन्फॉर्चुनेट है मगर ये कड़वा सच है नेचर का, human interactions का, geopolitics का हर जगा in the end बेसिक सत्य आपको यही मिलेगा और recent जो केस अगर हम देखे न तो ये classic example है power respects power का क्योंकि अगर हम Google की जो parent company है alphabet उसको देखे इनके पास कम power नहीं है अगर हम market capitalization के हिसाब से देखे दुन नंबर पे आपको मिलेगा alphabet, market capitalization किती 1.7 trillion US dollars, Turkey और पाकिस्तान की nominal GDP को मिला दोगे न, तब भी ये amount आपके सामने नहीं आएगा, इनके पास अपने खुद की अकड है, खुद का हैंकार है, और इसका display हमने recently देखा, जब Google ने अपने play store से, अब play store basically क्या है, play store हम कह लीजी digital मंडी है, और अगर हम सोच कर देखें तो कितनी डरावनी बात है, कि हमारे देश की जो digital economy है, जो हमारी बड़ी बड़ी companies हैं, जो समान बेचती हैं, लोग उनका समान खरीदते हैं, उसका एक बहुती बड़ा share Google के play store पे है, मंडी ही ये लोग control करते हैं, कल को किसी की radio बंद करवा दे, Google के उपर है, और Google ने रिशनली यही किया, इन्होंने 10 इंडियन बड़ी apps, huge companies की जो apps हैं, ये अपने play store से हटा दी, इनमें कई बड़े बड़े नाम थे, भारत मैटरिमोनी, जीवन साथी, नौकरी, शादी.com समेत कई और various companies थी, आपने कुकू FM का भी ना companies की apps, main digital market से ही हटा दी गई, ये कितना helpless feel कर रहे होंगे, मगर अच्छी बात ये है, कि भारत में हमारी जो government है, इन्होंने इस issue को properly raise किया, proper language के साथ, देखिए, जो powerful होता है, आपने rarely देखा होगा, वो बहुत जादा aggressive words का use करता है, usually respectful तरीके से power दिखाई जाती है, भारत क जो minister है IT के, अश्वनी जी, इन्होंने on record ये बात बोली, कि Google ने जो apps remove करी है ना play store से, ये permitted नहीं है, इसकी इजाजत हम नहीं दे सकते, ये बहुत जारा कड़े शब्दों में, Google को एक message भिजा गया था, कि decision you turn करो, reverse करो, ये आप जो कर रहे हो, it is not permitted, और यहीं बात आती है power, respects power की Google को पता है, कि India दुनिया की fastest growing economy है, future में revenue कमाना है, इंडिया सही कमाना होगा, Indian government से लड़के या फिर रिच्टे खराब करके, कुछ भी ये gain नहीं करने वाले, और Union Minister अश्वनी जी की intervention के बाद, Google ने इंडिया की apps restore करनी start कर दी है, अपने play store पर, ये मैं आपको बता कोई और देश होता, पाकिस्तान होता, या फिर आफरिका का कोई देश होता, इवन टर्की होता, Google नहीं सुनने वाला था, बट इंडिया के case में, apps वापस आ चुकी है, और apps are restored, और यहां बैसा नहीं है, कि apps कोई वापस आने से कुछ हमें बहुत फ़रक पढ़िया, में अगर तुम अपने हक के लिए खड़े होगे, strength अपनी दिखाओगे, fear नहीं दिखाओगे, तभी दुनिया तुम्हें respect करेगी, अब यहां पर आपका question आएगा, मगर Google ये सब कर भी क्यो रहा था, अचानक से इंडियान apps को remove करना, इन्होंने start भी क्यों किया, यहां पे सार पूरी दुनिया में हिनोंने लागू कर दी और ये कहा था, कि हमने जो digital मंडी बना दी है, एक digital market बना दी है, जहां पर अपनी दुकान खोल के, आप लोगों को समान बेश सकते हैं, तो आपको अगर हमारे digital mall में बैट कर समान बेशना है, तो 30% Google की तरफ लाइए, 30% हमको pay क और इंडिया में मैं देख रहा था, कई entrepreneurs हैं, कई businessmen है, वो खुल के कहती हैं कि इंडिया में business करना देखिए, बहुत ही मुश्किल है, start-up culture को हमने काफी promote तो किया है, मगर ये start-ups लंबे समय तक चल कहने पाएंगी, इसके बारे में किसी को पता नहीं है, क्योंकि एक अपल हो आपल तो खेर लोग इतना यूज करते नहीं है, ज़्यातार Android यूज होता है इंडिया की market में, Google, Apple दोनों ही अपने app store पर 30% चार्ज करते हैं, कि 30% तो हमारे पास ले आओ, 100 रुपे का आपने सवान बेचा, 30 रुपे Google के हो गए, फिर सरकार को आपको अलग से 18% G और ये बात आप देखो के कई entrepreneurs ने ये बात खुल के कही है, कि अब ये बात clear हो चुकी है, Google खुल के कह रहा है कि 30% हमको तो नहीं तो ये action भी लेना start कर देंगे, अब ये जो recent apps थी, जिनको Google Play Store से हटाया गया, इनको लेकर Supreme Code में भी hearing चल रही थी, यहाँ पर आप देख पा Supreme Code ने ये कहा, कि हम बिल्कुल startup की प्लीज सुनेंगे, मगर interim order पास करने से मना कर दिया, इसी वीच हम ये रेखते हैं, कि IAM AI, मतलब कि Internet and Mobile Association of India, ये भी Google को कहते हैं, कि जो भी आपके मदवेद है, billing policy को लेकर, कोई पैशा दे रहा है, कोई नहीं दे रहा, आप आराम से सुल example set करते हैं, हटाओ इन लोगों को अपनी market से, और बताते हैं लोगों को कि जो payment नहीं करेगा, उसके साथ हम ये करेंगे, यहाँ पे न, ये देखकर, कई जो businessmen है, entrepreneurs हैं, वो ये कह रहे थे, कि ये तो एक बहुत जादा dark day है, यहाँ पे तो हमको साफ फील हो रहा है, कि हम त इन का है, डिजिटल मॉल इन का है, मंडी इन की है, जो मर्जी करना है करेंगे, और मैं देख रहा था अचानक से, जिस तरीके से न, इंडिया ने UPI बनाया है, UPI ने mastercard और visa का business, इंडिया में काफियत तक कम कर दिया है, उसी तरीके से demand ये उट रही थी, कि अब time आ चुका है करांती का, कि एक इंडिया का proper play store होना चाहिए, जहां पर आराम से हम लोग बिना डरे, बिना pressure के अपने जो products हैं, वो बेच पाए, और मेरे हिसाब से ये बिलकुल हमको करना होगा, इससे देख एक काम ये भी होगा, जब Google की fees, companies को नहीं पे करनी होगी, तो automatically जो product है, वो consumer के लिए भी सस्ता हो जाएगा, it is very basic, तो जो recently हुआ है, बिलकुल ये dark day था, सरकार ने हलाकी मामला समाल लिया, बहुत सी apps restore हो चुकी है, मगर ये आज का दिनना एक reminder है हमारे लिए, कि हम कितने जादा dependent है Google पर, और ये कितना जादा unhealthy है, इस problem का solution क्या हो सकता है, लिखेग बाकी लोग भी आपकी comment पड़ पाएं, और finally ये है अंध इस वीडियो का, thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.